हेलो व्रीवन विल्कम टू एडवेज्टरी आज है दो अगस्त दो अगस्त के करेंट अफेर स्टार्ट करते हैं इससे पहले मैं एक चीज़ बता दूँ यह जो सिरीज है ना यहां पर मैं हलाकी एंसी की उसके फॉर्म में लाता हूं करेंट अफेर को लेकिन यह सभी इंपॉर्टेंट आइडिकल जो पेपर्स में आते हैं चाहे दा हिंदू हो चाहे इंडियन एक्स्प्रेस हो या डाउन टू एर्थ मैगजीन हो कोई भी हो वहां सबसे ही लेकर के आता हूं तो जो भी इ MCQ के फॉर्म में लाता हूं इससे याद करने में और कैसे प्रस्ण आते हैं इससे भी इसमें भी आसानी होती है और इसके साथ इसमें इस्टेटिक्स भी मैं जोड़के रखता हूं क्योंकि इस्टेटिक्स ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ज्यादा तर आप साइद आपको ज्यादा पसंद आएका हिली करते हैं आज तो हमारा पहला कुश्चन है राश्टी विधिक सेवा प्राधिकरन के संदर में निम मलिखि कर लो पर विचार की ज़ी ये बात की जा रही है नेशनल Legal Services Authority की विदिक राष्टी विदिक सेवा प्राधिकरन की इसमें क्या कर जा रहा है इसका उद्देश समाज के कमजोर वर्गों को समान अपसर के अधार पर निसुलक फिक्षम विदिक सेवाय प्रदान करना है पहला है ये दूसरा है यह पूरे देश में कानूनी कारिकरमों और योजनाओं को लागू करने है तो राज्य कानूनी सेवा परादी करन के लिए दिसा निर्देश जारी करता है यह है दूसरा यह पूरे देश में कानूनी कारिकरमों और योजनाओं को लागू करने हे तू राज्य कानूनी सेवा प्राधिकरन के लिए दिसा निर्देश चारी करता है तो दो हैं आपके पास इसमें से कौन सा सही है यह हमें बताना है तो किया है आफशन केबल एक केबल दो एक दो दो ना तो एक न तो दो तो आप दो सकेंद देखें और इसका मैं आंसर बता देता हूं यह जो है पहला वाला यह भी बिलकुल सही है अर दूसरा भी सही है यानि की की इसका option सही हो जाता है तो इसका एक तो कमजोर बर्गों के लिए समान अफसर निसुल को सक्षम विदिक सेवाय परदान करना है और दिसर निर्देश भी जारी करता है तो दोनों ही इसके option सही हो जाते हैं तो इसके वारे में और चीज़ें जान लेते हैं अगर इसकी परिवासा की बात करें तो समाज के कमजोर बर्गों को मुक्त कानूनी सेवा परदान करने के उद्देश से लोक अदालतों का गठन है समाज के जो कमजोर बर्गे हैं उनको मुक्त कानूनी सेवा परदान करने के लिए लोग सेवा अदालतों का गठन करना इसका मुख के उद्देश है कुछ अधर पॉइंट है इसकी जो इस थापना है 1995 में हुई अच्छा इसका शौर्ट प्रिट हुआ नालसा ठीक है यह भी दियान रखना नालसा के नाम से भी आ सकता है नेशनल लीगल सर्विसेज अथर्ट इस समय इसका विल पास हुआ था आपको अगर कोई पेपर में लिखना पड़ता है यह सब याद रखना जरूरी है एक सब्द का जो पेपर आता है मतलब एक दिन वाले पेपर आते हैं जैसे एससी हो गया अगर ऐसे सी जैसा है तो उसमें बस आपको कुछ पॉइंट याद रखने है तो पॉइंट भी बता रहा हूं और लिखना कैसे वह भी बात कर लेते हैं इसके इसके इस्तापना उन्नी सो पंचान नबे में हुए बिल कवाया था इसकी क्या बजाती आने की वह मैं बता बता चुका हूं कि जो लोग गरीब हैं या तो सक्षब नहीं है ठीक है कौन कौन होंगे वो हम आगे बताएंगे कि कौन कौन होंगे तो उन लोगों को कानूनी सेवा फ्री में कैसे उपलब्द कराई जाए क्योंकि सारे लोग ऐसे नहीं है जिने जो कानूनी सेवा प्रॉपर ले पा रहे हैं या उनके पास वो सक्षम नहीं उतने पैसे नहीं उ तो हमारा अनुछेद आर्टिकल 39A है अगर हम भारती सम्मिधान में सम्मिधानिक प्रापधानों को देखें तो आर्टिकल 39A हमें याद होना चाहिए इसके अलावा आर्टिकल 14 and 22 1 ये 3 आर्टिकल हमें याद होने चाहिए तो इसमें सबसे पहले इसको देख लेते हैं ये DPS कोई ब्राप्त करने में सक्षम नहीं प्राइवे टोर पे मतलर bit मान लो कोई व्यक्ति है जिस को जिसके साथ कुछ गलत है ठीक है या ऐसा ने जिसने कुछ गलत किया है, ठेकें, दोनों हो सकते हैं, अब क्या है, अगर वो वकील करता है अपना, तो उसमें बहुत जादा पैसे उसके खर्च होते है, क्योंकि वकील बहुत महिंगे होते हैं, तो अगर ऐसा कोई पैसे गरीब लोग होते हैं, जिनके पास किसी भी प्रकार से पैसे नहीं होते कि वोखी को तो दे नहीं सकते 500 भी अगर उसका तो नहीं दे पाएंगे इस प्रकार की अगर हालत है उसको फ्री में फिर सो है कि इस आर्टीकल की टते है थर्टी इसका पार्ट नहीं है इससे जुड़ा हुआ यह पहले से था हमारे कानून में इंद्रा गांधी के समय से यह वाला आर्टिकल चला आ रहा है हमारे पास ठीक है उन्हों नहीं पहले जोड दिया था इसके बाद कानून के समक्ष समानता इसके बाद इसको आप जानते हैं इसको मैंने बता दिया तो अगर कोई व्यक्ति है जिसको कानूनी सेवा प्राप्त करना जिसके लिए प्राइवेट तौर पर संभाव नहीं है तो उसे फ्री में सेवा मुहिया कराई जागी एक अदालत वाला सुप्रीम कोट हाई कोट या जिला सत्र नियाले होगा उसके द्वारा एक वकील मौया करा जाएक चाहे वह एक्क्यूज हो या विक्टिम हो अगर कोई किसी ने गलत किया है उसके पास भी पैसे नहीं है कि वह अपना वकील कर सके तो उसे भी कोट द्वारा वकील दिया जाता है और यह एक सही एक्यूज हो या विक्टिम हो वो अदालत में फेस नहीं हो सकता है उसे अपने वकील के माद्दम से बात रखनी होती है तो इस वज़ा से सभी को वकील दिया जाता है ठीक है एक बात करने के लिए कोई दिया जाता है क्योंकि कानून का जानकार तो वह है ना वह वैक्ति तो है हम खुछ जाकर के खड़े होकर के बात नहीं कर सकते ज़च के सामने प्रापर तो खेर यह एक सब्वे समाज के लिए यह जरूरी है तो यह चीजें तो यह पहले से प्रापदान है इसके लावा लोग अदालत जो बनाई गए है वो इस आर्टिकल इस वाले प्राधिकरन के तहट जो 1995 में आया था उसके तहट यह वाले प्रापदान किये गए है इसमें क्या क्या है निसुलक कानूनी सहायता प्रापदान की जाएगी ठीक है इसके तहट नालसा के तहट निसुलक कानूनी सहायता प्रापदान की जाएगी कानूनी जागरुकता का विस्तार किया यह अग़र यह संस्था बनाई गई है तो इसके कोई हीड भी हों節 कौन होगा सबसे पहला हेड कौन होगा सुप्रीम कोट का मुख्य न्यायधिस ठीक है चीफ-ज़्टिस ऑफ इंडिया तासी का बिल्ट जो है उसके तहर थीक़ है नालसा का जो chief justice जाज होगा वह मुख्य नयाधीस होगा chief justice of 2008 होगा उसके वाद राज स्तर पर राज स्तर पर उच्छ नयाले का मुख्य नयाधीस होगा जीला इसतने में रखेकर ने आदिस तर जिया जैसा को बना दिया होगा उसी को सजया अधिकार होता है में इसके अलावा जो बरिस्ट के उप मंडल जो होता है उसमें कौन होगा बरिस्ट कोई स्विल जजज बर इस ंसका है क्योंकि हार जगा पर जरूरी नह Efendimiz को बनाए जा सकता है क्योंकि हम में चाहरे जेवा पाने का अधिकार किसे किसे होगा, ठीक है, मैंने तो जो बताया था 39A के तहत, कैदियों के बारे में बात कर रहा था मैं, अलाकि उसमें ओ Liawora Can The बच्चे हो सकते हैं जिनके पास यह सुगधान नहीं है कि वह अपना वकील कर सकें अंसुचित जाती हैं अंसुचित जनजाती के सदस्य हो सकते हैं इसके लाबा सामुहिक आपदा बार सूखा इस तरह की स्थिति मतलब कोई उस एरिया में कोई प्राक्टिक आपदा आई है तो उस तरह से जो लोग परेशान हैं उनको भी इस तरह से सायता पाने का अधिकार होगा इसके लाबा बिकलांग है उससे भी सायता मिलेगा इसके लाबा बहुत इंपोर्टन है कोई मानो तसकरी का सिकार हुआ है जैसे किसी दूसरे देश से या किसी दूसरे राज जैसे क किसी बच्चे को उठाला है अब उसके परस कहां से पैसे होंगे ठीक है तो वह अगर आता है तो उसे भी इस तरह से सेवा प्राप्त करने का अधिकार होता है उसको दिया जाएगा यह हमारा करतब्द है ठीक है इतनी चीज़े है हमारा जो नेस्ट कुष्ट्टन है वह है भारत के संसत के संदर में निम निखित कत्नों पर विचार की जिए तो क्या है एक निजी सदस्य का विधेयक एक संसत सदस्य दौरा प्रतुत किया विधेयक है जो निर्वाचित नहीं है वलकि केवल भारत के राश्ट्पती दौरा नामित है अब इसमें एक सबदारा ह केवल इसकी वुज़े से इसमें ब्लाव पिए जाएंगे चलिए आगे देखेंगे दूसरा है लिए भारत के संसर ने अपने इतिहास में पहली बार निजी सदस्य का एक विधयक परित किया बूला जा रहा है कि अभी अभी ऐसा हुआ है पहली बार जब भारत की संसर्थ में इतियास में पहली बार एक निजी सदस्य द्वारा विधयक प्रस्तुत किया गया तो यह दोनों ही गलत हो जाते हैं मतलब इसका आपसन हो जाएगा डी करेक्ट हो जाएगा डी क्यू कि पूछा चाहरा है कि कौन सा सही है अब इसमें क्या कहा जा रहा है एक पर और देख ठीक है भारत के राष्टपती द्वारा मनोनित होता है ठीक है यह बात सही है कि कोई जो निजी सदस्य होता है न वो भारत के राष्टपती द्वारा मनोनित हो सकता है लेकिन केवल सब्द नहीं होना चाहिए आगे बताता हूं कैसे ओके तो जो हमारा पहला आपसन था कि के भारत के राश्पति दोरा नामित जो सदस्य होते हैं उनकी बात की जा रही है वहां से गलत हो जाता है क्योंकि ठीक है अगर कोई मंत्री करता है संसत के किसी भी सदन में कोई मंत्री करता है अगर किसी बिल को इंटिड्यूस तो वह सरकारी बिल कहलाता है ठीक है अगर कोई सदस्से करता है जो मंत्री नहीं मंत्री के लावा कोई भी सदस्स कोई भी संसद हो सकता है तो वह अगर करता है तो वह प्राइवेट बिल कहलाता ह लेकिन वहाँ पर वाला दूसरा वाला क्या कहता है क्यास आली में जो है पहली वारा सब्भबै जो किसी निीजी सब्स्वारा था टृधियक विध गया था 1952 में इसा पेस किया गया था तो पहला यह हो जाएगा फ़िर उसके बाद यह निस तो चौछ मंन में वह नहीं प्रयणडर में इप लिए से और दो इसे ठीकर की तो यह हो गया थो नु पहले हो चुके उस बजांसे यह घीया वह यह और दूसरा ट्रांसजेंडर वाला तीसरा अब यह हो जाएगा तो तीन हो गया अब देखो यह वाला जो कुश्चन है न यह आया क्यों यह भी इंपॉर्टेंट है अब वहां पर यह पूछा गया था कि यह पॉलिटी का कुश्चन हो गया कि किसी एक निजी सदस्य द्वारा विधेयक प्रस्तुत किया जाना ठीक है बिल प्रस्तुत किया जाना यह एक पॉलिटी का कुश्चन हो गया तो आया क्यों क्योंकि राज्य सभा में एक स्वास्त के अधिकार पर विधेयक प्रस्तुत किया गया जो निजी सदस्य द्वारा प्रस्तुत किया गया था ठीक है और इस पर गहन चर्चा भी की गई है अब बात तो कुछ और हो रही है सवाल कुछ और आ गया सवाल इसली कुछ और आ गया क्योंकि यह दोनों चीजे जुड़ी हुई है तो जरूरी नहीं है कि आप जिस करेंट अफेर को पढ़ रहे हैं बस वही आ जाएगा उससे जुड़ है दो कोई जितनी चीजें हैं कुछ भी पूँछा चारभ चाहिता है चाहिए वह कोई बीयिकजास होता है और इसमें कहा गया है कि अगर और कोईrockमंत नी leash देश की GDP बढ़ानी उसकी ग्रोथ बढ़ानी है तो सबसे पहले क्या जरूरी है कि देश की स्वास्थ भी अच्छा रहे देश के लोगों का सवास आंगे तब फूली त्वलबें योगधान कर पाएंगे जिस थे बट इसकी बात हम फिर कभी करेंगे तो इस में इन्हों कहा है जब भी कोई नीती बनाए जाती यह रदी तो जास्ट। तो इसके लावा इस विधेक में ये भी कहा गया है कि जो स्वास्त का अधिकार है वो सभी नागरिकों के लिए बैक्ति को बैक्तियों की बात नहीं किया रही है ध्यान रखिएगा नागरिक मतलब देश में जो नागरिकता प्राप्त लोग है उनकी बात की जा रही हमारे देश के लोग विदेश के अंतर का अधर क्या क्या बातें आती हैं वो भी देख लेते हैं अन्य अधिकारों के तहर स्वास्त के अधिकार में भी सुतंत्ता एवं पात्रता दोनों घटक सामिल हैं सुतंत्ता में स्वयम के स्वास्त और सरीर को नियंतित करने का अधिकार उधारन के लिए योन एवं प्रजनन अधिकार कथा हस्ता सेप से मुक्ति का अधिकार सामिल है उदारण के लिए यातना गैर सहमती चिकेस्ता उप्चार आज से वुक्ती ठीक है तो इसका मतलब क्या इसका समझ देते हैं स्वास्त सरीरिक नियंत्रण की बात की जा रही है सारेरिक नियंत्रण का मतलब है अभी देखो दिल्ली पहले इसको समझ देते हैं क्या होता है योन और प्रजुनन की यहां पर बात करें तो इससे अच्छे से समझ सकते हैं तो कोई मालूम महिला है ठीक है उसको वह गरवती है लेकिन वह नहीं चाहती है कि उसको वह बच्चा आया था कि अगर कोई महिला है जो 24 मंथ से प्रेग्नेंट है 24 मंथ या 24 मंथ से प्रेग्नेंट है तो वह अगर साधी सुदा है तब तो उसे अपना बच्चा कि करवाने का अधिकार होगा लेकिन अगर वह लीविंग में रह रहे हैं या इस प्रकार से कुछ है और वह गरवती होजाती है यससे जादा उसका प्रेग्नेंट सीजह बीश है 20-27 से 24 सप्था के 20 रहन आधिकार नहीं हो इस चीज पे भी बात हिए यहां पर कि भाई उसक इच्छा है कि जो अभी बच्चा आने वाला है वो अभी उसका जरम नहीं हुआ है ठीक है अब बना नहीं है तो ठीक है वह अगर चाहती है करवाना तो उसके सरीर का पार्ट है वह उसको भिखा सकती है इसके लिए अलग-अलग कानून है यहां यह कहा जा रहा है दूसरे तरीके से का समझा जाए तो वो भी एतिकली कहीं न कहीं सही गलत कुछ भी उसको उसको क्लियर नहीं कर सकते उस पर भी हम कभी बात करेंगे भारत के संविधान में क्या प्रापदान है वो भी देख लेते हैं यहां पर संयूक्त राष्ट की बात की जा रही है यहां पर से ब्रेकल ट्वंटिफाइब है इस चीज से जुड़ा हुआ स्वास्त के लिगास से जुड़ा हुआ उसकी बात की जा रही तो भारत संयूफत राष्ट द्वारा सरभामिक अधिकारों की घोष्णा नाइंटीन फोटी एट के तहत कोई व्यक्ति है यहां पर व्यक्तिगी बात की जा रही है कोई व्यक्ति है उसको भोजन पपड़ा आवाज चिकिस्टा एवं देखवाल की जो भी उसकी बुन्यादी सुभधा है उसको देने दिया जाए यह इस वाले आर्टिकल में कहा गया है यहां पर व्यक्ति की बात की जारी यानि कोई विदेश से आएगा उसकी बात की जा रही है जैसे कोई उन्लीगल माइग्रेंट होता है वो चला आ रहा है आ गया मान लोगलती से ही आ गया या उसके पास आपस नहीं है जैसे रोहिंग्या हो गया तो उनको भी यह चीजें मिलनी चाहिए यह इस वाले अर्टिकल में कहा गया है अभी क्या क्या सामिल है वह देखते हैं और यह कैसे जुड़ा हुआ है तो आटिकल 21 की बात की जाएगा उटकल 21 जीवन की सवतंता जीवन और विक्तिकल्स वतंता की बात करता है इसमें जो सुप्रीम कोट है हमारा उप्रीम कोट ने इसे बहुत जादा ब्रॉट कर दिया ज जीने का अधिकार जैसे आर्टिकल 21 जोड़ा गया था इसमें सुप्रीम पोर्ट द्वारा जोड़ा गया था इसमें कहा गया था राइट टू एजुकेशन का अधिकार जो रॉट साल से कम उम्री के बच्चें उन्हें राइटु एजुकेशन का अधिकार है और जीवन की सवतंतर के अधिकार में ना सिर्फ जीने का अधिकार मतलब वो जी रहा है कोई उससे मार ना दे यह वाला नहीं है जीने का बढ़ी चीज है जैसे वह सवतंतर होगा उससे लावा अच्छी हवा ठीक है एक प्रापर यह का एर है जसे तो फिरस अ मम इने है समाज में हपाइब फॉटरम गंदा पानी भी इस के अधिकार का हनन्ण करता ठीक है यह सब ​​चीन इसके अलावा स्वास्त जब पर यह और वातर की बात की घया इसका मतलब स्वास्त की भी बात की गई है यह नॉर्मल है जुड़ जाता है तो स्वास्त का अधिकार भी आटकल एक्टिस के तहत वैसे ही आ जाता है ठीक है तो यह भी है इसके लावा जो हमारा अधिकार दीपी एसपी में आटिकल 38 39 42 43 47 बात की गई है यह हलाकि सरकार के उपर मेडिटरी नहीं है वह चाहें तो इसे कर सकते हैं मतलब इसे लागू किया जा सकता है चाहें तो ना भी करें बट एक उनका दायत तो है कि उसे यह लागू करवाएं बट आटकल एक इस तो अनिवारे तोर पर कियाता है कि इतनी चीज़ें मिलनी ही चाहिए यह सुप्रीम क सुप्रणरी प्रमने रेकल में चलते हैं कि जिया इप राज्य हमिन इन्डेक्स दोह जार एक्टिस इंडिये इन्जी इन्डेक्स दोह parf प्रक्ट हुआ तो इसमें क्या है आपके पास और करनाटक केयला है तमिलनाडव वैं गुजराथ है वैसे इसका आपसशन साहत पता ह करनाटक को मिला है पहला स्थान इंडियन इनोवेशन इंडेक्स 2021 की रिपोर्ट में इसके वारे में और बात करें तो 2021 का इंडेक्स इस रिपोर्ट का तीसरा संस्क्राइब इसका मतलब दो पहले आ चुके है और यह जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स का जो पैमाना है उसी पैमाने पर इससे भी तैयार किया गया है और इसके अलावा 2020 में यह वाली रिपोर्ट आई थे 2020 में इसमें टोटल 36 इंडेक्स रखे गया थे तो 2021 में बढ़ाके 66 कर दिये गया तो अब 66 इसके पैमान है जिस पर देखा जाएगा कि कोई राज कैसा प्रफॉर्मेंस कर रहा है इस वाली रिपोर्ट में इन्वेशन के छेते हैं अब यह जो 66 इंडेक्स है उसे सेवन पिलर में बाटा गया है ठीक है सेवन पिलर होंगे उसमें इसे बाटा गया तो इसमें पाच जो पिलर हैं पाच जो पिलर हैं वो मैं इन्पूट को मापते हैं सक्षम इन्पूट को मापते हैं और दो पिलर हैं जो जो प्रफॉर्मेंस आउटपूट को मापेंगे उसको भी हम थोड़ा सबसेंगे तो सक्षम इन्पुट है इसे दो भागों बाटा गया बता चुका हूं मैं इनेवलर्स या सक्षम इन्पुट और यह आउट्पुट है प्रोफॉर्मेंस आउट्पुट इसमें क्या है इन्वेस्टमेंट है नॉलेज वरकर है विजनेस डवलप्मेंट है और सेफ्टी किस अलावा कि सरकार हैं की सिकर रही है मतलब two उस प्रदेश के सरकार इंवेस्टमेंट में क्या ध्यान दे रही है नौलेज बिजनेस के प्रती किस प्रकार का बेवहार करती है किस प्रकार का वहाँ बातवरन मिलता है बिजनेस सेफ है या नहीं है कि अचानक से सरकार कहा दे नहीं नहीं यह वाला बिजनेस बंद करो है ना ऐसा भी नहीं होना चाहिए तो यह सब चीजें देखी जाएगी इस हिसाब स इंडेक्स में रिपोर्ट इंडेक्स में आपको रैंकिंग मिलेगी इसके लाबा प्रफॉर्मेंस में क्या-क्या है नौलेज आउट्पुट और नौलेज इस दिफूज़न थीक है तो यह कुछ चीदें हो गई अब जो यह वाला इंडेक्स है ना इसे तीन स्रेडियो में बाटा गया है तो भारत के और इसमें यहां पर नक्से में थोड़ा सा अच्छा समझ में आ जाएगा तो एक तो है प्रमुख राज्य थी कि यह बड़े वाल में निको हाश्या थो गया इस तरह से और चंदीगर बखेर तो यह उसको इनसाटीद प्रदेश को अलग रख कर गया है इसके आलावा पहाडी राज्य और यह वाले राज्य थी कि जो आप राज्य यह इनको और इनको अलग रखा गया इस तरह से इसको तीन भागुन बाट गया पहला ये दूसरा केंसासित प्रदेश तीसरा और तीसरा ये ठीक है ये जो पहाडी राज्जें के वाले कोन कैसी रैंकिंग पार रहा है वो भी देख लेते हैं पहले नंबर पर तो करनाटक रहा दूसरे नंबर प पर हरियाना रहा पहले नंबर पर करनाटक तेलंगाना फिर हरियाना करनाटक का स्कूर एटीन पॉइंट जिरो फाइब इसका कोई वह जरूरत नहीं है आपको ये ध्यानक नच्छे करनाटक तेलंगाना और हरियाना पहले दूसरे और तीसरे नंबर पे रहें पर सबसे नी से बॉटम में रहा तो 36 सबसे नीचे रहा फिर रहा क्या उड़िसा उसके बाद क्या रहा भी हाथ यह तीन यह तीन राज जह इस वकार से इसके लावा केंदसासित प्रदेश में पहले नंबर पे चंदी गढ़ रहा इसके बाद दिल्ली रहा तो इसको याद करने की जरूबरत है पहारी राज्यों की बात करें अच्छा सबसे बॉटम में कौन से रहा लद्दाख सबसे बॉटम में लद्दाख रहा इधर यह लद्दाख यह पुराना नक् आपना बॉटम में और पहले नंबर पे चंदीगल यहां प्रद फोर इस रखंड यह पर आजाएगा ऊंगा जा आ जाएगा यह इसके लावा सबसे लास्ट में जो रहा वह नागा लेंड ला नागा लेंड यह यह नागा लेंड तो नागा लेंड सबसे लास्ट में रहा यह थोड़ा सा इसको मैं इसका PDF कर दूंगा उससे आप अच्छे से इसको पढ़ लेना यह कुछ बाते थी इसके बारे में तो यह थे आज के आर्टिकल, उम्मीद है आपको पसंद आये होंगे, अगर पसंद आये हैं तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसी से मैं आगे बढ़ पाऊंगा, थेंक यू फर वाचिंग, एडवे स्टुडी